अस्सलाम वालेकुम viewers, Harmain real estate and builders पर आने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। Thank you so much for watching Harmain real estate और सब्सक्राइब करने के लिए आप सबका बहुत शुक्रिया। आज जिस घर पे मैं खड़ा हूँ व्यूअर्स, ये 22 marla कॉर्नर, लाइक 1 कनाल 2 मरले का, 2 मरले इसमें एक्स्ट्रा है कि घर लेकर आया हूँ जिसमें फुल बेसमेंट मिलती हैं और इसकी लुक से आपको नज़र आ रहा है कि ये पूरा का पूरा स्पेनिश घर है। और जिस बिल्डर ने ये घर बनाया है वो इस घर में पिछले 30 साल से इस तरह की कैटेगरी में इस मार्केट में सबसे टॉप के ऊपर है। अगर बात करें इसकी अकोमोडेशन की तो इसके अंदर मिलते हैं आपको 7 बेडरूम्स मिलते हैं, एक बेडरूम ग्राउंड फ्लोर मिलता है, बेसमेंट मिलता है, 2 ग्राउंड पे और 3 फर्स्ट फ्लोर मिलते हैं। इसके अंदर 2 सर्वेंट क्वार्टर्स मिलते हैं अटैच विद वॉशरूम्स के साथ, एक मेड रूम मिलता है, स्विमिंग पूल मिलता है और अब तक का सबसे बड़ा होम थिएटर मिलता है जिसमें आपको लाउंज और आपको रिक्लाइनर के साथ साथ दोनों चीज़ें इकट्ठी मिल रही होती है, with sound system, with everything complete और फर्निश मिलता है। तो ये घर, इसका आउटलुक देख सकते हैं कि बाहर सारी की सारी टाइल से कवर किया हुआ है, मोज़ेक वर्क का बहुत काम किया हुआ है और यहाँ पर आपको मिलती हैं प्रॉपरली 2 क्रूजर साइज़ गाड़ियों की पार्किंग और पीछे उसकी आप छोटी गाड़ी भी खड़ी कर सकते हैं बड़ी ईजिली। ओवरऑल घर का कवर्ड एरिया तकरीबन 7800 स्क्वायर फीट एरिया है और इसके अंदर आपको पूरे रूम्स के अंदर LCDs install मिलती हैं, लाउंज में LCDs मिलती हैं, उसके बाद हायर के DC inverter ACs मिलते हैं। व्यूअर, जैसे आपको मैंने बताया कि इसकी डिटेल बता चुका हूँ, अब आगे हम चलते हैं इस घर की कंप्लीट टूर के लिए। और इस घर के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी जो कि एक टिपिकल बिल्डर्स इसको इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन इस घर की हर किस्म की गारंटी है। इस घर के अंदर आपको सेफ्टी एंड सिक्योरिटी दोनों मिलती हैं और क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी भी आपको साथ साथ मिल रही होती है। अगर हम इसके लॉन्च के अपना कार पार्किंग से बाहर आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी वॉल के ऊपर आस्ट्रोटर्फ टाइल्स और फिर एक ज़बरदस्त किस्म की वाटरफॉल बनाई हुई है उन्होंने। और आप चेक कर रहे हैं कि वाटरफॉल की अलाइनमेंट कितनी फिट है कि सारे बिल्कुल एक जैसी हैं और बड़ी खूबसूरत इसमें से एक आवाज़ आ रही है जो कि आपको पुरसकून कर देती है। यहाँ पर आपको पास प्लांट्स मिलते हैं बड़े ज़बरदस्त किस्म के। ओवरऑल कॉर्नर घर है तो उसके बाहर एरिया भी बड़ा खूबसूरत है। उसके बाद अगर उसके एलिवेशन की बात करें तो ये प्योरली स्पेनिश आर्किटेक्चर के ऊपर घर बना हुआ है। इसकी कर्व देख लें, मोल्डिंग वर्क देख लें, रोड आयरन काम देख लें, इंतहाई खूबसूरत तरीके से इसको कंप्लीट किया हुआ है। और अगर देखें हम इसकी सीलिंग्स देखें तो सीलिंग्स इंतहाई खूबसूरत बनाई हुई हैं। ये उस टाइप के लोगों के लिए बेहतरीन ऑप्शन है जो कि एक टेस्टफुल घर मांग रहे हों और वाकई कोठी मांग रहे हों, तो कोठी व नुमा घर ये एक ही है। यहाँ पर देख रहे हैं आप ऊपर सीलिंग्स में ज़बरदस्त किस्म का आर्ट का काम किया हुआ है। और व्यूअर्स, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो अल्लाह का नाम लिखा हुआ है और साथ में ये ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा हुआ है, मोहम्मद रसूलुल्लाह भी लिखा हुआ है, ठीक है। इसके ऊपर पूरी आयत करीमा लिखी हुई है। और मेरी वालदा कहती है कि घर कोई बेहतरीन नहीं होता, सिर्फ अल्लाह बेहतरीन होता है। और आपने ये बात लाजमी कहनी है, और बेहतरीन सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, इसके अलावा किसी की ज़ात बेहतरीन नहीं है। घर बहुत खूबसूरत है, लेकिन जो ये नाम खूबसूरत है इस जैसे दुनिया में कोई चीज़ खूबसूरत नहीं है। अल्लाह का नाम लिखा है और व्यूअर्स ये सारा हाथ से काम किया हुआ है और ये मोज़ाइक छोटे छोटे पत्थरों से इन्होंने ये पूरी की पूरी दरी बनाई हुई है। ओवरऑल कार पोर्च की बात करें तो बड़ा ज़बरदस्त 2 क्रूजर साइज़ गाड़ियाँ खड़ी हो जाती हैं, बैक साइड पे 2 छोटी गाड़ियाँ खड़ी हो सकती हैं।
उसके बाद अगर हम यहाँ पर आते हैं, जैसे कि हम कार गराज से ऊपर आते हैं तो फिर यहाँ पर हमें एक पोडियम मिलता है। यहाँ पर आपके पास ज़बरदस्त शैंडलियर है और सेम यहीं पर अब दोबारा हमारे पास यहाँ पर मोज़ाइक वर्क मिल जाता है। उसके बाद ये मोज़ाइक आप देख रहे हैं कि सारा स्टोन के साथ बना हुआ है, काफ़ी एक्सपेंसिव काम है जो कि इस पूरे घर में काफ़ी इस्तेमाल हुआ हुआ है। यहाँ पर हमारे पास रोड आयरन का दरवाज़ा है, आप ये देखें बहुत ही हैवी है, टैंक लाना पड़ेगा इसको तोड़ने के लिए। तो यहाँ से हम एंटर होते हैं, एंटर होके हमारे पास यहाँ पर डबल हाइट लॉबी आ जाती है और लॉबी बहुत ही खूबसूरत है। ऊपर डबल हाइट से भी कुछ हाइट इसकी ज़्यादा है क्योंकि ऊपर डोम है, तो काफ़ी खूबसूरत आपको एक वेलकमिंग करती है। व्यूअर्स, यहीं पर एंट्रेंस लॉबी में हमारे पास फ्लोरिंग की बात करें तो ओवरऑल टाइल्स लगी हुई हैं। यहाँ पर हमारे पास मार्बल मोज़ाइक लगा हुआ है। यहीं से बेसमेंट का रास्ता है और यहीं से ऊपर जाने का रास्ता है। प्लस बात ये कि इन्होंने स्टेयर्स काफ़ी चौड़ी रखी हुई हैं, आप कह सकते हैं 5.5 फुट की स्टेयर रखी हुई है चौड़ाई में, तो यहाँ से आपको लुक्स बड़ी अच्छी मिल जाती है। उसके बाद मेरे लेफ्ट हैंड पर, आपके राइट हैंड पर ड्राइंग रूम आया था, फिर डाइनिंग रूम आया था, यहाँ टीवी लॉन्ज आया था। यहाँ पर हमारे पास राइट हैंड पर पाउडर रूम आया था। अब अभी व्यूअर्स जी देख रहे हैं पूरे घर में ना हर वॉल को इन्होंने डेकोर किया हुआ है। जिस तरह यहाँ पर सारा का सारा CNC cutting के साथ ये ट्रैवर्टीन पत्थर को इंस्टॉल किया हुआ है। साथ लेफ्ट राइट पे बड़ी ज़बरदस्त किस्म की इंपॉर्टेंट लाइट्स लगाई हुई हैं, एक मिरर आया था। उसके बाद दरवाजे सारे 8-8 फुट के हैं और ये सॉलिड ऐश फुट के दरवाजे हैं। उसके बाद जब हम आते हैं अंदर वॉशरूम के अंदर आते हैं तो वॉशरूम के अंदर हमारे पास सामने फ्रंट के ऊपर एक ज़बरदस्त वैनिटी है जो कि वॉल माउंटेड है और ये कंसील्ड है टाइल की बैक साइड के ऊपर। हैंगिंग कमोड्स मिल जाते हैं। पाउडर रूम का साइज़ काफ़ी बेहतर है और फुल हाइट तक हमें टाइल मिल जाती है। बाहर यहाँ पर विंडो है और विंडो के साथ आप यहाँ से इसकी प्राइवेसी भी मेंटेन कर सकते हैं। व्यूअर्स आगे चलते हैं, आगे हम चलते हैं इसकी एंट्रेंस लॉबी की डिटेल बताया तो आपको कि एंट्रेंस लॉबी में भी हमारे पास यहाँ पर एक फायर प्लेस दी हुई है जो कि ओरिजिनल स्टोन के साथ बनी हुई है और यहाँ पर भी सारी स्टोन की फायर प्लेस है और नीचे हमारे पास ये इलेक्ट्रिक हीटर दिया हुआ है जो कि आपकी लॉबी को सर्दियों में गर्म कर सकता है। उसके बाद अगर हम आते हैं व्यूअर्स, वाह बहुत खूबसूरत है। अगर आप देखें इस ड्राइंग रूम को देखें तो ये एक खूबसूरत नमूना है और आपके गेस्ट को कंप्लीट welcome करता है। यहाँ पर आपके पास काफ़ी बड़ी सिटिंग है और व्यूअर्स जितना भी फर्नीचर पड़ा हुआ है ये सारा शीशम वुड सॉलिड वुड का बना हुआ है और उसके ऊपर कार्विंग हुई है जो कि हाथों से हुई हुई है और ये एंटीक वर्क है। तो आपके पास 3 सीटर, 2 सीटर, अगेन 2 सीटर और 1 1 ये मिलते हैं। तो और सबको मिला के ऑलमोस्ट आपके पास कह सकते हैं कोई 9 से 10 लोगों की ईजिली सिटिंग है। ऊपर सारी सीलिंग के ऊपर आप देख रहे हैं सारा आर्ट वर्क का काम हुआ हुआ है। पूरे घर के अंदर T3 series के हायर के AC लगे हुए हैं जो कि DC inverter है। उसके बाद ये आपकी बिजली की भी एफिशिएंसी बड़ी अच्छी मेंटेन करता है। यहाँ पर ब्रास का बना हुआ शैंडलियर है, काफ़ी एक्सपेंसिव है। इसी शैंडलियर की फैमिली का लाइट्स लगी हुई हैं और इसी के साथ मैचिंग आपकी डाइनिंग में भी लगी हुई है। अगर हम मेरा कैमरामैन दिखाता है आपको तो यहाँ से हमारी डाइनिंग एरिया आता है। डाइनिंग एरिया में 8 चेयर का आपको डाइनिंग टेबल मिलता है और विद इंपोर्टेड क्रॉकरी सेट जो कि इसे हम चीनी के बर्तन कहते हैं उसका है, सेरामिक्स के का प्लेटें पड़ी हुई हैं हमारे पास, सारी डिनर सेट पड़ा हुआ है। यहाँ पर हमारे पास बूफे काउंटर आ जाएगा और ये हमारे पास इंपोर्टेड जो आपके ग्लास होते हैं, जैसा सामान जो ऊपर रखना हो या कोई डेकोर के एलिमेंट्स हैं तो आप इजीली यहाँ पर सजा के रख सकते हैं और बाकी सारी क्रॉकरी आप इसके अंदर सेव कर सकते हैं बूफे काउंटर के तौर पे। आगे हम चल, ये रास्ता है यहाँ से टीवी लॉन्च को जाने का, लेकिन हम यहाँ से नहीं जाते, हम मेन हमारी एंट्रेंस लॉबी की तरफ चलते हैं। व्यूअर्स, ये एंट्रेंस लॉबी में जैसे एंटर होते हैं, यहाँ से आपका ड्राइंग डाइनिंग के बाद ये एरिया आता है आपका टीवी लाउंज का। टीवी लाउंज में जैसे आप एंटर होते हैं तो आपके पास एक ज़बरदस्त शैंडलियर है, उसके बाद आपके पास प्रॉपर सिटिंग एरिया है और सोफे बहुत ही बल्कि साइज़ के और चौड़े किस्म के रखे हुए हैं। वाकई ही लगते हैं कि यार कि ये काफ़ी एक्सपेंसिव है और सॉलिड वुड है। ये हर किसी का टेस्ट नहीं होता, लेकिन जो हमारे पाकिस्तान, प्योर पाकिस्तान या इंडियंस हैं, उनकी ये मोस्ट फेवरेट थिंग्स हैं। यहाँ पर हमारे पास LCD मिलती है सैमसंग की। ओवरऑल पूरे के पूरे घर के अंदर जितने भी रूम्स हैं, टीवी लॉन्जेस हैं, सब में आपको LCDs मिलती हैं। हायर के DC inverter AC मिलते हैं, किधर AC वो लगा हुआ है, AC मिलता है। उसके बाद आपके पास फायर प्लेसेस पूरे घर में मिल रहे हैं। CCTV cameras जो ना पूरे के पूरे घर में इंस्टॉल है। 16 चैनल का DVR है और 10 कैमरे इसके ऑलरेडी पूरे घर में इंस्टॉल हुए हुए हैं। नीचे फ्लोरिंग पर टाइल है 3x6 की और बहुत ही खूबसूरत तरीके से इन्होंने इसको इंस्टॉल किया हुआ है। हमारे राइट हैंड पे आता है किचन। किचन में चलते हैं। किचन बहुत खूबसूरत है। आप ये कह सकते हैं कि ये किचन इस टाइम का महंगा किचन है, क्योंकि ये जितना भी आप देख रहे हैं सारा सॉलिड वुड में बना हुआ है। फ्रंट इसका इतना सारा सॉलिड वुड में है और बैक साइड के ऊपर नॉर्मल जिस तरह हमारे बॉक्सेस बनते हैं वही बॉक्सेस लगे हुए हैं, उसमें हाइड्रोलिक्स लगी हुई हैं। यहाँ पर हमारे पास सिंक लगा हुआ है, ये मल्टी फंक्शनल सिंक है, मतलब आप इसको प्लेटो यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर आप। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर आए हैं ये स्पाइस, आप कह सकते हैं स्पाइसेस यहाँ पर रख सकते हैं। उसके बाद ये जो हमारा लगा हुआ शटर, बेसिकली इसके पीछे हमारा ये हुड लगा हुआ है, जो कि यहाँ की सारी जो गर्म हवा होती है इसको एग्जॉस्ट करता है। बाकी इसके साथ ये हमारा सिंक आ गया, इधर भी हमारे पास ये रेलिंग्स आ गई हैं स्पाइसेस के लिए आपके। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास हायर का ग्लास डोर के साथ डबल डोर फ्रिज हमें मिल जाता है, जो कि फुल साइज का फ्रिज है हमारा, बेहतरीन किस्म का। उसके बाद यहाँ पर फुल कैबिनेट मिल जाती है, इसको आप कस्टमाइज सेट कर सकते हैं। और ये आ गया इसका डेकोर एलिमेंट, डेकोर वॉल आ गई है और बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पर आपने सारे जो इंपॉर्टेंट ग्लास वगैरह रख सकते हैं इसके अंदर। बाकी ये माइक्रो ओवन, बेकिंग ओवन मिल जाते हैं, नीचे शेल्फ्स मिल जाती हैं, डिश वॉशर इसमें दिया हुआ है LG का, जो काफ़ी एक्सपेंसिव है। और ये हमारे पास एक सर्वेंट किचन आया था, इसमें आपके पास ये SS का बर्नर है और SS का ही हमारे पास ये ऊपर इसका एग्जॉस्ट सिस्टम है, आउट बाहर जाने के लिए दरवाज़ा दिया हुआ है। और प्लस जो काम ये किया है उन्होंने कि यहाँ पर दीवार के ऊपर भी टाइल्स लगाई हुई हैं, इसका बहुत फ़ायदा है क्योंकि मुलाजिम दीवारें गंदी कर देते हैं, उसका फ़ायदा है। उसके बाद अगर हम चलते हैं आगे, किचन के बाद व्यूअर्स, जिस लॉबी में मैं खड़ा हूँ यहाँ पर आते हैं दो बेडरूम्स। ये चाइल्ड बेडरूम है और ये मास्टर बेडरूम है। यहाँ पर भी इस एरिया को भी उन्होंने पूरा डेकोर किया हुआ है। यहाँ पर एक कंसोल रखा है जो कि सोलिड वुड का बना हुआ है और काफ़ी ज़्यादा काम हुआ हुआ है इसके अंदर। इसके बाद हम अंदर आते हैं तो व्यूअर्स ये देखें, ये है इसका भाई मास्टर बेडरूम। मास्टर बेडरूम की किसी भी एक दीवार को इन्होंने फालतू जाने नहीं दिया। ये बेड है, टोटल सॉलिड वुड के साथ बेड बना हुआ है। यहाँ पर लुकिंग मिरर्स आ जाती हैं, फिर ये कुछ पैनल्स दिए हुए हैं, ये टाइल दिए हुआ है, ब्रास की स्ट्रिप दी है और ऊपर भी काफ़ी खूबसूरत काम किया हुआ है। ओवरऑल सीलिंग्स पे इन्होंने काफ़ी ध्यान दिया हुआ है। सीलिंग सारी स्पेनिश लुक्स के अंदर है। उसके बाद जो हमारी कर्टन्स हैं इम्पोर्टेड फैब्रिक के साथ इन्होंने दिया हुआ है। उसके साथ हमारे पास ये ब्लाइंड्स हैं, आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। यहाँ पर एक सोफ़ा दे दिया है, नीचे रग आ गया है और इससे मिलता जुलता इन्होंने नीचे फ्लोर पे वुडन फ्लोरिंग की हुई है। ये चाइनीज़ A++ category का इंपोर्टेड वुडन फ्लोर है, जिसको 10-15 साल कुछ भी नहीं होता। व्यूअर्स, इसका हम जिस एरिया में एंटर हो गए ये इसका मास्टर वॉशरूम है। वॉशरूम में एंटर होते साथ सामने एक खूबसूरत किस्म की हमारे पास वैनिटी आ जाती है और इसमें मिरर में टच बटन भी दिया हुआ है। फिर उन्होंने ये काम किया है कि सारी ग्रोहे की फिटिंग्स यूज़ की हैं, लेटेस्ट वॉल कंसील्ड है और वैनिटीज़ की हाइट बड़ी ज़बरदस्त दी हुई है। ऊपर ग्रेनाइट है और ये बाउल रखा हुआ है। उसके साथ लेफ्ट राइट पे भी हमारे पास फिर दोबारा ये लाइट्स आ जाती हैं। सामने इस तरह भी एक खूबसूरत कंसोल दिया हुआ है, इसको अपना ड्रेसिंग एरिया या आप कह सकते हैं कि परफ्यूम एरिया बना सकते हैं, कि इधर आप अपना पूरा देख सकते हैं। व्यूअर्स, यहाँ पर अंदर आते हैं तो एक जकूजी है मीडियम साइज़ की और खूबसूरत टाइल ऊपर तक गई हुई है। इसकी सीलिंग के ऊपर भी यही टाइल लगाई हुई है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये हमारा ग्रोही का हैंगिंग कमोड है और इसकी बैक साइड पे यहाँ पर हमारे पास शावर कैबिन आया था। ये बहुत खूबसूरत है, बड़ा प्यारा लग रहा है। ये मोज़ाइक वर्क सारा जो हुआ है ऊपर फ्लोर छत तक लेके गए हुए हैं। व्यूअर्स, इस घर में एक जो प्लस बात है वो ये है कि इस घर का जो ओवरऑल थीम है वो बहुत खूबसूरत है। थीम के साथ साथ इसमें जो वर्कमैनशिप हुई हुई है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी की है, क्योंकि ये बिल्डर बड़ा पुराना है और बहुत ही एक्सपीरियंस बिल्डर है ये। व्यूअर्स, ये था मास्टर बेडरूम। अब अगर हम इसकी चाइल्ड बेड की बात करें तो चाइल्ड बेड में आप देख सकते हैं कि इसकी येलोइश थीम है पूरे घर की, इसके रूम की। इधर अगेन कार्विंग के साथ बेड, साइड टेबल्स आ गई हैं। ये जो ये फैब्रिक आप देख रहे हैं ना, ये वाला टेक्सचर, ये इंपोर्टेड फैब्रिक है जो कि कर्टन में यूज़ किया हुआ है। और यहाँ पर जो ब्लाइंड्स दिए हैं वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी की है। इसमें आप नज़र नहीं आते पर रोशनी अंदर आती है। ये ड्रेसिंग एरिया आ गया, उसके बाद ये दो चेयर्स, सेंटर टेबल और हायर के एसी आ गया। और सीलिंग के ऊपर भी बड़ा खूबसूरत काम किया हुआ है। उसके बाद वॉशरूम में आते हैं तो वॉशरूम भी सेम, यहाँ पर इन्होंने बड़ी अच्छी टाइल का काम किया हुआ है। आप देख रहे हैं कि इसके ऊपर सारा कट वर्क का काम हुआ हुआ है ग्लास के ऊपर। फिर हमारे पास ये वैनिटी आ गई, वैनिटी की हाइट बहुत परफेक्ट है, आप इजीली वजू कर सकते हैं इसमें। उसके बाद ये हमारे ब्लाइंड्स दिए हुए, विंडोज़ दिए हैं, साइड से कवर की ग्रेनाइट के साथ, और जो कि अच्छी लग रही हैं, बड़ी खूबसूरत तरीके से उन्होंने फिक्स किया हुआ, लगता ही नहीं ग्रेनाइट है। उसके बाद ये हमारे पास शावर कैबिन आ गया यहाँ पर, और ये हैंगिंग कमोड आ गया। वार्डरोब जितनी भी पूरे घर में है व्यूअर, वो सारी की सारी आप देख रहे हैं, ये सॉलिड वुड के इसके फ्रंट पल्ले लगे हुए हैं। नॉर्मल शीट में इसमें काफ़ी फ़र्क है, इसका प्राइस का काफ़ी फ़र्क है इसमें। बाकी इस तरह ये देख रहे हैं कि नीचे दरी दी हुई है। पूरे घर में आपको इम्पोर्टेड कहाँ मिल रहा है, अच्छा कहाँ मिल रहा है। इस घर में कुछ चीज़ें ये कि जो मॉडर्न लोग हैं उनको घर शायद पसंद ना आए, लेकिन मोस्ट ऑफ the time लोगों को घर पसंद आता है, क्योंकि पाकिस्तान में लोग इस तरह कोठीनुमा घर पसंद करते हैं। हम पहले चलते हैं ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे, उसके बाद आपको बेसमेंट दिखाते हैं। बेसमेंट का सिनेमा और बेसमेंट का जो स्विमिंग पूल है वो देखने वाला है। आप वेट करें, आपको दिखाते हैं। अगर हम स्टेज की बात करें व्यूअर्स, ये ऊपर वुड मिलती है सॉलिड, और नीचे रोट आयरन का काम मिलता है जो कि पूरा सॉलिड है। ये लोहा पिघला के सांचों में डाल के बनाया होता है, काफ़ी एक्सपेंसिव काम है। ग्रेनाइट के अंदर भी उन्होंने वाइट पट्टी दी हुई है जो कि बहुत खूबसूरत है। फिर नीचे सारी वुड लगा के इसको क्लाइड किया हुआ है, और बीच में यहाँ पर ना लाइट भी लगाई हुई है जो कि बहुत प्यारा व्यू देता है। नीचे से ओवरऑल ऊपर तक जाते हुए आपको ये मिल रहा होता है। व्यूअर्स ऊपर हम आ गए हैं, और ये थोड़ा इधर आना जरा एक मिनट, ये देखो, ये इसका ट्रैवर्टाइन, ये इसका स्टोन मोज़ेक वर्क है, ऊपर से लेके थ्रू आउट नीचे तक गया हुआ है फर्स्ट फ्लोर तक। बहुत ही खूबसूरत व्यू है इसका, बड़ा ही प्यारा लगता है और एंट्रेंस में बड़ा मजा आता है इसका। खैर हम फर्स्ट फ्लोर पे आ चुके हैं व्यूअर्स, ग्राउंड फ्लोर का पूरा टूर कंप्लीट हो चुका है। आपको फर्स्ट फ्लोर दिखाते हैं। स्टेयर से आते साथ ही आपको कुछ रेलिंग्स मिलती है राइट हैंड पर। ये जो ट्रिपल हाइट लॉबी है, इसकी ऊपर भी डोम ऊपर लेके गए हुए हैं। शैंडलियर इसका कम से कम अगर मैं कहूँ ना तो ये 10 से 12 लाख से कम नहीं होगा शैंडलियर, इससे ऊपर का ही होगा, इससे कम नहीं होगा। और इस तरह के शैंडलियर पूरे घर में काफ़ी सारे लग चुके हुए हैं। तो व्यूअर्स यहाँ से ऊपर आते हैं, टेरेस का व्यू भी आ रहा होता है, ये डोम सारा नजर आ रहा होता है। और यहाँ से हम एंटर होते हैं फ्रंट बेडरूम की तरफ। अब ये बेडरूम आप कह सकते हैं कि मास्टर बेडरूम है, और अगर गेस्ट के नाम कर दिया तो फिर अलग बात है। यहाँ पर हमारे पास पीछे सारा ट्रैवर्टीन लगा हुआ है, उसमें कुछ ग्लास लगा हुआ है, ब्रास की लाइट्स लगी हुई हैं, और पूरा का पूरा सोलर वुड के साथ काम हुआ हुआ है, बहुत ही अच्छा और खूबसूरत। हायर के हमारे पास एसी आ गया, और सीलिंग्स आप देख रहे हैं, इसकी छत की हाइट देख रहे हैं, ऑलमोस्ट 12 फुट पे इन्होंने छतें डाली हुई हैं। नॉर्मल घरों में 10.5 या मैक्सिमम 11 फुट होती है। यहाँ हमारे पास एक क्राउन चेयर आती है, अगर मैं इसको ब्लाइंड्स को उठाऊंगा तो घर के बाहर लॉन और सारी सारी रोड नज़र आ रही होगी। तो ये हमारा है फर्स्ट फ्लोर का मास्टर बेडरूम। इसके साथ हम आते हैं यहाँ पर हमारे पास एक खूबसूरत ड्रेसिंग एरिया है। बेसिकली ये उन लोगों को घर पसंद नहीं आएगा जो स्ट्रेट लाइन और मॉडर्न में जा रहे हैं, लेकिन जो लोग हमारे थोड़े से पुराने लोग हैं और जिनको काम का शौक़ है, जिनको घर भरा भरा पसंद है, तो उनके लिए आइडियल घर है। इसके साथ का घर मार्केट में है ही कोई नहीं। और यहाँ पर हम आते हैं, ये देखें इसका मास्टर बेडरूम बाथ, यहाँ वार्डरोब मिलती हैं। कर्व वॉल को इतना खूबसूरत डेकोर किया हुआ है कि यहाँ पर ट्रैवर्टीन पत्थर लगाया हुआ है, इसके अंदर कोरियान लगा के बीच में ग्लास लगा के डेकोर एलिमेंट्स रखे हुए हैं। यहाँ पर हमारे पास ये वैनिटी देखें, डबल वैनिटी और बहुत खूबसूरत ग्लास के ऊपर ये येलो गोल्ड ग्लास लगा के साथ में ना स्टेन ग्लास का काम किया हुआ है। ये हमारे पास एक दो वैनिटीज आ गई हैं, कंसील्ड ये ग्रोही की फिटिंग्स आ गई हैं। मास्टर साइज़ की हमारे पास जकूजी आ गई। फिर हमारे पास फ्लोरिंग सारी ब्लैक है, कमोड भी ब्लैक है, वॉल भी ब्लैक की हुई है और यही जो फ्लोर की टाइल है उसको ऊपर तक ले गए हैं, जो कि बहुत अच्छा व्यू दे रहा है। वहाँ से लेके यहाँ तक यू शेप में सारी ब्लैक टाइल है और लेफ्ट राइट सारी वाइट टाइल है। यहाँ हमारे पास एक बेंच भी दिया हुआ उन्होंने और ये गलेक्सी ब्लैक ग्रेनाइट लगाया, लेकिन ये अपनी क्वालिटी का सबसे टॉप ग्रेनाइट लगाया हुआ है, इतने बड़े बड़े पर्ल्स है इसके अंदर। यहाँ हमारे पास रेन शावर है। उसके बाद ये हमारे पास गंदे कपड़े डालने की जगह है और कपड़े रखने की जगह भी है। उसके बाद अगर हम चलते हैं आगे, ये है हमारा इस घर का थर्ड बेडरूम, जो कि एक दो ग्राउंड फ्लोर पे दिखाया मैंने आपको और एक फर्स्ट फ्लोर पे दिखाया आपको मैंने। अभी चलते हैं हम आगे। आगे हमारे यहाँ जब हम जा रहे होते हैं तो ये बड़ा अच्छा व्यू है, टेरेस नज़र आ रहा होता है, तो ग्रीनरी नज़र आएगी आपको इन फ्यूचर जब आप इसे प्लांट्स रखेंगे। अभी ये ऊपर का लाउंज आ गया। लाउंज में जैसे आप एंटर होते हैं तो आपको एक तो ना प्रॉपर स्पेस बहुत ज़्यादा मिल गई है, आपके बच्चे या आपकी ये पूरा का पूरा एक कंपार्टमेंट है। इस डोर को लॉक करें तो आप पूरे का पूरा एक पोर्शन लॉक कर देंगे। आपके पास 2 सीटर, फिर 2 सीटर, फिर 2 सीटर और फिर 3 सीटर। 3 सीटर इसको मैं कह रहा हूँ, पर 4 सीटर ईजिली हो सकता है। तो आप इजीली इसमें 10 बंदे बिठा सकते हैं, ज़्यादा भी बैठ सकते हैं लेकिन ईजिली 10 बंदे बैठ सकते हैं। फिर अगेन यहाँ पर भी आपके पास सैमसंग की LCD आ गई है और उसको बड़े अच्छे तरीके से दीवार पर फिक्स किया हुआ है। कुछ पेंट उन्होंने नोवा का कराया हुआ है इसमें, कुछ ये देखें ना अभी खूबसूरत किस्म का आर्ट वर्क किया हुआ है। और प्लस बात यह कि इस घर में आपको प्रॉपर किचन मिलता है फर्स्ट फ्लोर पे। अब ये देखें, ये आपको प्रॉपर किचन मिल गया। किचन के अंदर आपको पास यहाँ पर कह सकते हैं कि ये बर्नर भी मिल गया, एग्जॉस्ट भी मिल गया, उसके बाद सिंक आ गया, एक सिंगल फ्रिज के लिए जगह भी रखी हुई है, उसका पॉइंट भी दिया हुआ है इलेक्ट्रिक का। उसके बाद हमारे पास मीडिया कंसोल भी है। उसके बाद ये देखें कि हमारे पास यहाँ पर इलेक्ट्रिक फायर प्लेस भी है। व्यूअर्स आगे आते हैं तो ये एरिया आता है सेम वही एरिया जो कि ग्राउंड फ्लोर पर था। तो हमारे इस तरह लेफ्ट हैंड के ऊपर, मेरे लेफ्ट है, आपके राइट हैंड पे मास्टर बेडरूम है और यहाँ पर चाइल्ड बेडरूम है। तो इधर पहले चलते हैं व्यूअर्स। यहाँ अब इस कमरे की हाइट ना कम से कम 14 फुट है, तो यहाँ पर उन्होंने इस कमरे की हाइट बाकी पूरे घर से हाइट ऊपर रखी है, क्योंकि यहाँ पर ही बैक साइड से अगर आप देखेंगे तो कनोपी बनी हुई है। ये खूबसूरत किस्म का बेड है। और व्यूअर्स 90% जो आप टिकटॉक की वीडियो में देखते हैं ना, वो ये जो बेड होता है ना, ये वाली कार्विंग काम वो फाइबर में किया होता है। तो फाइबर में वो काम ऐसे है कि वो 2 नंबर काम है, ये ओरिजिनल लकड़ी के अंदर सारा काम हुआ है, महीना महीना लग जाता है इनको खाली कार्विंग करते हुए। फिर एल शेप में ये हमारी विंडो है, यहाँ से आपको बाहर का व्यू आता है और यहाँ से आपका टेरेस का व्यू आ रहा होता है। उसके बाद ये हमारे पास ड्रेसिंग आ गई है, साइड टेबल बड़े खूबसूरत बनाए हुए हैं उन्होंने। अब ये देखें, ये इसका मास्टर बेडरूम है। वाह, चेक करें, ये मिरर कितना खूबसूरत दिया हुआ उन्होंने। उसके बाद जैसे आप एंटर होते हैं तो राइट हैंड पे आपके पास वार्डरोब आ जाती है। ये देखें, और वार्डरोब भी बहुत अच्छी तरह बनाई, खूबसूरत बनाई हुई उन्होंने। उसके फ्रंट सारे सोलिड वुड के हैं। ये शावर कैबिन आ गया, यहीं से आप एंटर होके आप इजीली शावर कैबिन यूज़ कर सकते हैं। और ये ग्रेनाइट कितना अच्छा बनाया हुआ है, इसकी कलमें खूबसूरत तरीके से लगाई हुई हैं। ऊपर रेन शावर दिया हुआ है, सीलिंग का काम बहुत हैवी किया हुआ है उन्होंने। उसके बाद ये कॉर्नर में यहाँ पर कमोड वाला एरिया, कमोड भी हैंगिंग कमोड है, इससे अटैच। उसके बाद अगर आपको पूरे घर की वर्कमैनशिप की बात करूँ तो वो काफ़ी बेहतर है। टाइल वर्क में स्पेसेस बड़ी ज़बरदस्त हैं, वुड वर्क के काम बहुत अच्छा किया उन्होंने। ये अगर चाइल्ड बेडरूम, इसके अंदर भी हमारे पास कार्विंग बेड, साथ में दीवारों पे नोवा पेंट्स और वॉलपेपर मिक्स है। यहाँ पर दो चेयर्स आ गई हमारे पास, उसके बाद दो नाइट स्टैंड्स आ गए हैं। ये हमारे पास फ्रंट के ऊपर ड्रेसिंग एरिया आ गया। उसके बाद ये जो एरिया है ये हमारा वॉशरूम आ गया। ये आप देख रहे हैं कि फुल हाइट तक टाइल्स दिए हैं, एग्जॉस्ट फैंस दिए हुए हैं, बॉर्डर बड़े खूबसूरत तरीके से उन्हें कवर किए हुए हैं। और यही ग्रेनाइट यहाँ पर भी लगाया हुआ है। लुकिंग मिरर के ऊपर भी सारा खूबसूरत किस्म का काम हुआ हुआ है। और फिटिंग जितनी भी एसेसरीज है सारी ग्रोही है, कोई लोकल नहीं है इसके अंदर। ये हमारे पास शावर कैबिन आ गया, ये देखें, ये शावर एरिया आ गया, ये कमोड आ गया, ये वैनिटी आ गई और ये हमारी वार्डरोब आ गई। ये देखें, खूबसूरत तरीके से वार्डरोब है, हैंगिंग है, शॉर्ट हैंगिंग भी है इसमें। व्यूअर्स, ये था हमारा अब तक का फर्स्ट फ्लोर का सारा टूर। इसमें अभी आपको मैंने टेरेस दिखाना है। टेरेस काफ़ी अच्छे साइज़ का दिया हुआ है, इसको आप ये देखें। अब यहाँ पर टेरेस आपके पास दो सेगमेंट्स में है। ये स्टेप डाउन है, फिर को 6 इंच स्टेप ये वाला अप है। इधर हमारे पास एक बेंच आ गया, ये फायरप्लेस आ गई है और ये सारा ट्राउटिन पत्थर आ गया, बीच में आस्ट्रफ दी हुई है। इस वॉल के ऊपर, इस वॉल पे भी सारा ट्राउटिन लगा हुआ है और कैमरामैन की बैक साइड भी सारा ट्राउटिन लगा हुआ है। और ये एक पॉइंट दिया हुआ है जहाँ पर आप इजीली अपना बारबेक्यू का स्टैंड रख के तो आप बारबेक्यू कर सकते हैं। ऊपर से कवर्ड भी है और शेड के नीचे भी लाइट्स दी हुई हैं। तो खूबसूरत काम किया हुआ है, ज़बरदस्त घर है। घर की डिमांड 24 करोड़ 50 लाख रुपये डिमांड है, 24 करोड़ रुपये डिमांड है। तो आप इसको विजिट कर सकते हैं एनी टाइम, जब मर्जी आप हमें कॉल करें, अपॉइंटमेंट बुक करें और देखने के लिए आप आ सकते हैं। अब हम जा रहे हैं बेसमेंट की तरफ। इसकी डिमांड जो है वो 24 करोड़ रुपये है और प्राइस निगोशिएबल है। लेकिन ये कि जो ऑप्शन है राइट now, इतना कुछ आपको इतनी कीमत में बहुत ही मुनासिब कीमत मिल रहा है। और इस घर की जो एक प्लस बात है कि मुझ स्टेयर्स की चौड़ाई उन्हें बहुत अच्छी रखी हुई है, जो कि बहुत ही खूबसूरत है। दो अच्छे खासे बल्कि बंदे भी ईजिली जा सकते हैं। और व्यूअर्स, सबसे खूबसूरत इस घर का एलिमेंट जो कि बेसमेंट है, उसमें हम आ चुके हैं। आपको दिखाता हूँ। जैसे आप एंटर होते हैं यहाँ पर आपको फुल एक फ्रिज की जगह पूरा प्रॉपर किचन मिल जाता है। तो यहाँ पर डोर लगा के इसको बंद भी कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरत नहीं है। बर्नर फुल साइज़ का दिया हुआ है, एग्जॉस्ट फुल साइज़ का दिया हुआ है। बाकी ये देखें, दराज शराज भी दिए हुए हैं और अभी बिल्कुल न्यू है तो चीज़ें मेंटेन हो रही हैं। सिंक आ गया आपके पास और प्लस ग्राउंड फ्लोर के ऊपर भी आपको पाउडर रूम दिया हुआ है। ये देखें, ये पाउडर रूम है, इसके अंदर भी आपके पास ये हैंगिंग कमोड्स, टाइल वर्क बड़ी अच्छी क्वालिटी का। यहाँ पर आपको इन्होंने मिक्स रेन शावर भी दिया है और शावर भी दे दिया है। और ये हमारे पास वैनिटी आ गई है, अगर स्विमिंग पूल में नहाते हुए कोई इधर आता है तो ईजिली वो यूज़ कर सकता है। व्यूअर्स, ये इसका अब तक का सबसे खूबसूरत होम थिएटर है। ये देखें, ये होम थिएटर के अंदर इन्होंने पूरी की पूरी सिटिंग रखी हुई है। आप देखें कि 2 सोफे वहाँ, 2 सोफे यहाँ पड़े, यहाँ प्रॉपर एक बड़ा टेबल भी पड़ा हुआ है। ऑलमोस्ट का साइज़ कम से कम 5 फुट बाय 5 फुट या 5.5 फुट बाय 5.5 फुट का होगा। फिर 8 चेयर्स जो कि ऑटोमेटिक रिमोट कंट्रोल के साथ मसाजर जकूजी, मसाजर रिक्लाइनर्स हैं। आप इसको ईजिली कह सकते हैं कि ये देखें, ये आगे भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें मसाज की ऑप्शंस हैं। आप अभी इस टाइम पूरी पूरी मशीन चल रही है और मेरी पूरी बॉडी इस टाइम मसाज हो रही है। और इन्होंने, अल्लाह के बंदे ने क्या किया कि पूरे के पूरे घर में <laughs> कोई चीज़ सस्ती लगाई नहीं है। तो 2 4 यहाँ पर है और 4 यहाँ पर है, और उसके बावजूद ये पूरा सोफ़ा सेट भी रख दिया इन्होंने। ऊपर सीलिंग्स के अंदर इन्होंने, आप देख रहे हैं कि लाइट्स दी हुई हैं, और लाइट्स जो है ना सारी जिस तरह रोल्स रॉयस गाड़ी में होती है ना, स्टार लाइट्स कहते हैं या फाइबर लाइट कहते हैं, वो भी दी हुई हैं। वॉल को फिर उन्होंने सारा कंसील किया हुआ है, एसी यहाँ पर दिया हुआ है प्रॉपर 2 टन का। उसके बाद वॉल लाइट्स भी लगाई हुई हैं, खूबसूरत काम किया हुआ है इसमें। और 3 स्टेप्स में 1 2 एंड 3 ये स्टेप्स हैं। इसके अंदर ये ऑटोमेटिक स्क्रीन इसकी लगी हुई है, आप बटन दबाएं ऊपर चल जाएगा, नीचे आ जाएगा। उसके बाद ये साउंड बार लगा हुआ है यहाँ पे, यहाँ कुछ लाइट भी दी हुई है रोशनी के लिए। उसके बाद पूरे बॉक्सेस के अंदर चारों तरफ इसके सिस्टम लगे हुए हैं और प्रोजेक्टर ऊपर लगा हुआ है। और ये पर्दा अगर आप हटाते हैं तो यहाँ से आप व्यू चेक करें, यहाँ से आपको ना स्विमिंग पूल भी नज़र आता है। चेक करें कितना बेस्ट व्यू है यहाँ से। यहाँ से आपको स्विमिंग पूल का नज़र आ रहा है। शीशा थोड़ा गंदा है लेकिन खैर बड़ा ज़बरदस्त आपको व्यू आ रहा होता है। आए व्यूवर्स आपको दिखाते हैं। यहाँ पर स्टेयर के नीचे कुछ एरिया को उन्होंने प्लांटेशन सा डिज़ाइन किया हुआ है जो कि बड़ा अच्छा लग रहा है, ग्रीन ग्रीन घरों के अंदर। जैसे हम स्टेयर नीचे उतर के आते हैं तो यहाँ पर ग्लास का डोर लगा है फुल हाइट तक, और इसके ऊपर स्टेन ग्लास का काम भी हुआ हुआ है। और व्यूवर्स ये देखें, ये है इसका स्विमिंग पूल, काफ़ी अच्छा है। चारों तरफ इसकी उन्होंने स्लोप ऐसी दी हुई कि पानी स्विमिंग पूल के अंदर ही आएगा अगर आप यूज़ भी कर रहे होंगे। उसके बाद इसकी डेप्थ की बात करें तो यहाँ पर 5.5 फुट है, वहाँ पर 4.5 फुट है, और बड़ी अच्छी किस्म के सेट किया हुआ है। ऊपर सीलिंग बड़ी ज़बरदस्त दी हुई है। और अगर ये विंडो, ये डोर बंद करते हैं हम तो इसकी स्मेल सारी बाहर चल जाएगी, ये विंडोज़ ओपन हो सकती हैं। बाहर भी सारा मोज़ाइक का काम किया हुआ है उन्होंने। उसके बाद ये वाटर चैनल दिया हुआ है, सारा पानी इसमें जा सकता है। अब आते हैं हम यहाँ पर अंदर आते हैं।
व्यूअर्स, ये दरवाज़ा अगर आप बंद करते हैं तो ये नीचे का पोर्शन लॉक हो जाता है। यहाँ पर हमारे पास टीवी लाउंज आ गया। टीवी लाउंज के अंदर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर भी हमारे पास LCD, उसके बाद वॉल लाइट्स आ गई हैं, हायर के AC और सीलिंग्स फुल हैवी। अगर आपकी क्या नाम है, आपकी फैमिली को घर पसंद है ऐसा जिसमें भरा हुआ घर हो और फुली आपको कह रहे स्पेनिश लुक्स का घर हो, तो भाई इस टाइम राइट now ये एक ही घर है। इसके बाद सोफे पूरे तीन तरफ दिए हुए हैं। ये इसका एक और मास्टर बेडरूम है नीचे बेसमेंट में। यहाँ पर भी आप एंटर होते हैं तो सामने वॉल पे सारा ट्रैवर्टीन लगाया हुआ है, सीलिंग के ऊपर सारा का सारा आर्ट वर्क का काम हुआ हुआ है। यहाँ पर भी आपको स्पेनिश लुक्स में शैंडलियर मिल जाता है। बेड भी सारा सॉलिड, नाइट स्टैंड भी, ड्रेसिंग भी, ये दो चेयर्स और टेबल भी। और यहाँ पर आपको कंसोल आता है टीवी, और इस टीवी कंसोल की बैक साइड पे आपको स्विमिंग पूल नजर आ रहा होता है जो कि बड़ा खूबसूरत इंपैक्ट दे रहा है। यहाँ पर इसका वॉशरूम है। वॉशरूम के अंदर भी सारी वार्डरोब्स जो है ना वो इन्हें दिए हैं सॉलिड। ये देखें, ये सॉलिड वार्डरोब्स दी हुई हैं। ऊपर भी इसके एरिया है, आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर राइट हैंड पर भी सारी वार्डरोब्स हैं। उसके बाद ये देखें, स्टेप अप आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर एक कंसील्ड जकूजी है फ्लोर के अंदर, और ये हमारे पास वैनिटी आ जाती है। Overall full hi tech tiles लगी हुई हैं। यहाँ पर उन्होंने ग्रेनाइट को बड़े अच्छे तरीके से लगाया हुआ है, पता ही नहीं चलता ग्रेनाइट कोरियन है। यहाँ पर हमारे पास शावर क्या बनाया था बैक साइड पर, ये शावर कैबिन है। उसके बाद यहाँ पर इस वॉल की बैक साइड पे हैंगिंग कमोड है। ओवरऑल पूरे घर के अंदर आपको LCD मिलती है, सैमसंग की AC मिलती है, हायर के DC inverter T3 series के। उसके बाद आपको 7 बेडरूम्स, 2 सर्वेंट क्वार्टर और एक मेड रूम। ये इस घर का मेड रूम है जो कि करंटली राइट now इस टाइम स्टोर में कन्वर्ट हो चुका हुआ है। यहाँ पर मशीनें पड़ी हुई इनकी हैवी ड्यूटी। ये बाहर को भी रास्ता है, आप यहीं से आके सर्वेंट क्वार्टर को भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपने दोनों अपने पास अंदर रखने हैं तब भी कर सकते हैं, या वो दरवाज़ा लॉक करके ये सर्वेंट क्वार्टर को भी दे सकते हैं। यहाँ का ये बाथरूम भी आया था। ओवरऑल सर अगर हम बात करें इस घर की प्राइस की, तो प्राइस बहुत मुनासिब है। 24 करोड़ रुपये डिमांड है इस घर की और घर फुली लोडेड है। उसके बाद अगर हम इसकी लोकेशन की बात करें तो ये DHA phase 5 की टॉप लोकेशन के ऊपर ही घर अवेलेबल है। 22 मरला कॉर्नर घर है और इस घर की डिमांड 24 करोड़ रुपये है। प्राइस निगोशिएबल है। 7 bedroom, swimming pool, home theatre और फुली लोडेड घर के साथ इसकी डिमांड बहुत ही मुनासिब है। उसके बाद भी प्राइस कम हो सकती है। अगर आपने घर ख़रीदना है या इस घर का विज़िट करना है तो दिए गए नंबर पर राब्ता कर लें या अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर लें, या अगर आपने इसकी कंप्लीट अदर डिटेल पूछनी है तो मुझे डायरेक्टली मेरे नंबर पर फ़ोन करके आप पूछ सकते हैं। ये घर राइट now phase 5 में सारे 3 या 4 ऑप्शन हैं टोटल घरों की, और phase 5 basically real defence phase 5 ही है। बाकी फेज़ 6, 7, 8 की बात करें तो अभी अंडर प्रोसेस है, वो डेवलपमेंट उसमें हो रही है। तो ये घर आप ख़रीद सकते हैं। अगर आपको कोई बात बुरी लगी है या अच्छी लगी है तो कमेंट में ज़रूर बताएं। ऐसा कोई दोस्त जिसने घर ख़रीदना हो या बनाना हो उसके साथ ये वीडियो लाजमी शेयर कीजिएगा। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।